यह दो आजम करने वाले हैं जे डबले तूताउसंट वैंटी तूम पूछा गया है श्रेट सेंडिलेशन चेपर ताइप उसलिए को उडिलेशन में से कुछा गाए तो शैजिए शेंडिलेशन में से क्विश्टन हमको दिया गया तो तुछ ऐसा let R1 एक साथ हमको relation दिया हुआ है AB belongs to N cross N यानि की A and B दोनों की value नेश्रल नमबर में से लेना जहां पे equation है node A minus B less than or equal to 13 and दूसरा relation है R2 where A and B belongs to same है N cross N यानि की नेश्रल नमबर में से N B लेना जहां पे equation है हमारे पास node A minus B not equal to 13 then on यानि की R1 equivalence relation होगा R2 होगा यानि दोनों में से कोई भी equivalence relation नहीं होगा यह हमको check करना है यानि की दोनों में से कौन सा relation equivalence मिलता है वो हमको check करना है चलिए देखते हैं equivalence relation के लिए हमको पता होना चाहिए तीन condition सबसे पहले तो देखते हैं reflexive condition पहले रिफ्लेक्सिव कंडिशन होती क्या है कि A का खुद के साथ ही रिफ्लेक्शन R1 के लिए देखते हैं सबसे पहले यानि कि A set A ले ले हम तो क्या होगा यानि कि यहां पे B की जगा पे भी क्या पूट करना है A यानि कि A minus A less than or equal to always क्या मिलेगा 13 क्योंकि A minus A क्या हो जाएगा 0 कोई भी value of natural number में से ले लो दोनों को minus करो तो answer क्या मिलेगा खुद के साथ ही तो 0 मिलेगा तो 0 क्या हुआ 13 से कम हुआ तो रिफ्लेक्सिव कंडिशन यहां पे satisfy होगी अब देखते हैं आगे second दूसरी कंडिशन होती है symmetric condition symmetric condition होती क्या है कि अगर A B कोई element लिया हमने अगर वो true है AB belongs to अगर R1 है यानि कि A minus B less than or equal to 13 होता है तो इसका उल्टा B A B belongs to R1 होना चाहिए यानि कि वो भी A minus B less than or equal to 13 होना चाहिए तो यहां पे देखिए होगा क्योंकि A and B की आप जो भी value अगर यह true less than हमने 13 ली है तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर हम B minus A sorry यहां पे B minus A आएगा अगर हम उसका उल्टा B minus A करे तो भी वो less than और equal to 13 होगा तो symmetric condition भी satisfy होगी अब देखते हैं हम लोग last condition यानि कि transitive condition में हम यहां पे एक example लेते हैं तो ज्यादा समझ में आएगा transitive condition में हमने example लिया है कि 13 belongs to R1 यानि कि अगर हम 1 minus 3 करें तो क्या मिलेगा 2 always हमको पता है 2 less than or equal to तो क्या होगा उसी तरह से हम जूसरा element लेते हैं 3 and 16 belongs to R1 यानि कि 13 16 minus 13 करें तो क्या मिलेगा 13 less than or equal to 13 less than नहीं है लेकिन equal to है तो condition प्रूव है लेकिन transitive क्या बोलता है कि अगर 13 प्रूव है 3 16 प्रूव है तो 116 भी सही होना चाहिए तो 116 के लिए क्या होगा तो अगर हम 116 लेंगे तो 1 minus 16 यानि कि क्या मिलेगा 15 जो की less than or equal to ये वाला गलत है 15 13 से चोटा नहीं है इसलिए ये ट्रांसिटिव कंडिशन प्रूव नहीं करता है यानि कि आरवन जो रिलेशन है वो हमारा equivalent relation नहीं अब देखते हैं हम लोग आगे कि आर टू के लिए क्या होता कि आर टू के लिए हमको क्या मिलता है यह वह देखते हैं सबसे पहले तो रिफ्लेक्सिव कंडिशन के लिए कि अगर हम कोई भी नेचरल नंबर में से दो नंबर ले ले जानी कि ए ए अगर ए माइनस ए करेंगे तो क्या होगा ए माइनस ए करेंगे तो नॉट इक्वाल टू 13 हो क्योंकि उसका आंसर क्या है कि जीरो आएगा जैसी कं इक्वाल टू 13 यानि कि रिफ्लेक्सिव सही है उसके बाद सेकेंड कंडिशन सिमेट्रिक कंडिशन सिमेट्रिक में क्या होता कि यह भी प्रू है तो भी एपी सही होना चाहिए तो देख लेते हैं क्या होता है कि अगर हमने ए बी लिया है यानि कि ए माइनस भी अगर हमारा not equal to 13 मिलता है तो अगर हम इसका उल्टा ले ले तो भी वह A minus B not equal to 13 ही मिले जाथ अब देखते हैं transitive condition के लिए last इसमें example से solve करते हैं चले देखे क्या मिलता है हम element ले लेते हैं first one that is one three जैसे यहां पे लिया वही लेते हैं one three यानि कि two not equal to 13 same उसके बाद three 14 not equal to 11 not equal to 13 सही है लेकिन one 14 क्या हो जाएगा one 14 14 minus one one minus 14 मोड है यानि कि 13 is equal to क्या मिलेगा 13 equal to मिला लेकिन हमको तो चाहिए क्या not equal to तो यह condition सही नहीं इसका मतलब r2 भी हमारा equivalence relation नहीं है तो यहां पे correct option हमारा हो जाएगा neither r1 nor r2 is equivalence relation यानि कि हमारा correct option हो जाएगा second one जो हमको question में पुछा गया तो यहां पे आप लोग सीधे डायरेक्ली देख के भी इसको बोल सकते हो आपको solve करने की जरूरत भी नहीं है क्या कि नेचरल नंबर लेने हैं जो ए माइनस भी less than or equal to 13 होना चाहिए तो मानलो कि ए हमने ले लिया तू एंड ले लिया हमने 18 तो 2-18 क्या मिलेगा 16 16 कभी भी 13 से थोटा थोड़ी होता है तो condition satisfy नहीं होती है तो फर्स्ट वाला यानि कि डाइरेक्ट भी हम बोल सकते हैं कि नाइधर आरवन और आर तू इस इक्री वेलेस्ट आपको यह सौल करने के भी जरूरत नहीं परेंगे